जैसा कि दोस्तों आप सभी को अच्छे से पता होगा, मेंटेनेंस दो तरीके का होता है, यानी कि पत्नी दो तरीके से पति से भरण पोषण ले सकती है। एक तो पत्नी इंटरिम तरीके से ले सकती है और दूसरा फाइनल तरीके से ले सकती है। तो इंटरिम का मतलब तो ये है कि जब पत्नी के द्वारा कोई मेंटेनेंस का केस डाला जाता है, यानी कि भरण पोषण का केस डाला जाता है, और चलते हुए केस के अंदर ही अगर पत्नी पति से पैसा लेना चाहती है, केस का रिजल्ट चाहे कभी भी आ जाएगा, पर मुझे फिलहाल के लिए तो पैसा चाहिए, मुझे पैसे की ज़रूरत है, तो इस वजह से कोर्ट क्या करती है, पत्नी के लिए मेंटेनेंस लागू कर देती है। तो इसे ही इंटरिम मेंटेनेंस बोलते हैं। और दूसरा होता है फाइनल मेंटेनेंस। तो फाइनल का मतलब ये होता है कि जब केस खत्म होता है तो मेंटेनेंस केस के अंदर केस का जब अंतिम ऑर्डर होता है तो उसे ही फाइनल मेंटेनेंस बोलते हैं। तो आज के वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं कि अब पत्नी का ये अधिकार पूरी तरह से खत्म हो गया है, यानी कि पत्नी पति से मेंटेनेंस यानी कि भरण पोषण की राशि नहीं ले सकेगी। पति लोग यही चाह रहे थे, पति लोगों का यही कहना हो रहा था, पति लोगों के सामने यही बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी कि पत्नी तो हमसे पैसा ले लेती है, जब उसकी गलती होती है तब भी कोर्ट उसका मेंटेनेंस बना देती है, तो यह हमारे लिए बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, बहुत ज़्यादा हानि हो रही है, हम उस गलत पत्नी को मेंटेनेंस नहीं देना चाहते हैं। तो बिल्कुल अब उनकी पुकार सुन ली गई है, उनकी मनोकामना पूरी तरह से पूरी हो गई है, अब उनको ऐसी पत्नी को मेंटेनेंस नहीं देना पड़ेगा, ये पत्नी का कोई भी अधिकार अब नहीं है। तो किस तरीके से अब ये पत्नी का अधिकार नहीं रहा है पति से भरण पोषण लेने का, ये पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो पूरा देखेंगे तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आपको अच्छे से पता है कभी भी आधे अधूरे वीडियो से जानकारी समझ में नहीं आती है। और ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अब तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका अपना advocate Jitendra. दोस्तों शायद आपको इस बात की भी जानकारी होगी कि जब पत्नी के द्वारा भरण पोषण यानी कि मेंटेनेंस का केस डाला जाता है तो उस मेंटेनेंस केस के अंदर जो फाइनल मेंटेनेंस डिसाइड किया जाता है कोर्ट के द्वारा, जो अंतिम ऑर्डर मेंटेनेंस केस के अंदर दिया जाता है, तो अंतिम ऑर्डर यानी कि फाइनल मेंटेनेंस का ऑर्डर तभी दिया जाता है जब केस का सब कुछ कोर्ट के द्वारा देख लिया जाता है, यानी कि कोर्ट के द्वारा अच्छे से पूरे मामले को देखा जाता है, इस मामले के अंदर पत्नी पति से भरण पोषण लेने लायक है या फिर नहीं है, या फिर उसका मेंटेनेंस बनना चाहिए या फिर नहीं बनना चाहिए, पति की इनकम कैसी है, पति का फाइनेंशियल ग्राउंड कैसा है, पत्नी की इनकम है या फिर नहीं है, पत्नी का फाइनेंशियल ग्राउंड है या फिर नहीं है, पत्नी कितनी पढ़ी लिखी है, पति कितने पढ़े लिखे हैं, यानी कि तमाम इन सारी बातों को अच्छे से एनालाइज किया जाता है, देखा जाता है कि इस मामले के अंदर गलती किसकी है किसकी नहीं है, तभी जाके कोर्ट के द्वारा मेंटेनेंस डिसाइड किया जाता है। तो जो भी फाइनल ऑर्डर होता है तो उसके अंदर सब कुछ देखा जाता है, तभी पति के ऊपर मेंटेनेंस लगता है, अन्यथा पति मेंटेनेंस से बच जाते हैं। तो ज़्यादातर मेंटेनेंस यानी कि भरण पोषण केस के फाइनल ऑर्डर के अंदर ये देखा जाता है, कोर्ट का अंतिम ऑर्डर होता है भरण पोषण का तो अन्याय नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ देख के कोर्ट के द्वारा मेंटेनेंस डिसाइड किया जाता है, तो ज़्यादा यहाँ पे पति की हानि नहीं होती है। कोर्ट के भरण पोषण के अंदर फाइनल ऑर्डर से पति को कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि फाइनल के अंदर तो पति के साथ में अन्याय नहीं होने वाला है। पर पति को सबसे बड़ी दिक्कत है, वो दिक्कत है इंटरिम मेंटेनेंस, यानी कि अंतरिम जो आदेश कोर्ट के द्वारा मेंटेनेंस केस के अंदर दिया जाता है, भरण पोषण के केस के अंदर दिया जाता है, कि केस चलता रहेगा, पर फिलहाल आप अपनी पत्नी को इतना भरण पोषण दीजिए। कोर्ट के द्वारा जब अंतरिम भरण पोषण लगाया जाता है, यानी कि इंटरिम मेंटेनेंस पति के ऊपर लगाया जाता है, तो पति के साथ में एक बहुत बड़ा अन्याय होता है, क्योंकि कोर्ट के द्वारा कुछ देखा ही नहीं जाता है कि इस मामले के अंदर गलती किसकी है किसकी नहीं है। बिना वजह भी पति के ऊपर इंटरिम मेंटेनेंस यानी कि अंतरिम भरण पोषण की राशि लगा दी जाती है। पति लोगों का ये कहना होता है कि अंतरिम भरण पोषण यानी कि इंटरिम मेंटेनेंस का जो कानून है वो पूरी तरह से बंद होना चाहिए, इसके तहत पत्नी को कोई भी मेंटेनेंस नहीं मिलना चाहिए। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश आया है, पति की अब ये पूरी मनोकामना पूरी हो रही है। पति की जो भी इच्छा थी कि ऐसी पत्नी को कोई भी भरण पोषण नहीं मिलना चाहिए, तो बिल्कुल नहीं मिलेगा। अगर पत्नी को इमरजेंसी में पैसे की ज़रूरत ही नहीं है, अगर पत्नी की कोई मेडिकली प्रॉब्लम ही नहीं है, पत्नी के पास में ऐसे बच्चे ही नहीं है, छोटे बच्चे ही नहीं है जिनको पैसे की ज़रूरत हो, उनका भरण पोषण करने के लिए पत्नी को पैसे की ज़रूरत हो, पत्नी के कोई आर्थिक तंगी नहीं आई है, वो कोई भूखी नहीं मर रही है, उसको पैसे की ऐसी कोई नीड नहीं है, इतनी कोई आवश्यकता नहीं है, वो खुद कमा के खा रही है, उसका फाइनेंशियल ग्राउंड स्ट्रोंग है, उसका बैंक बैलेंस भी है, उसको किसी से भरण पोषण लेने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद का काम खुद चला सकती है। तो ऐसी अवस्था के अंदर ऐसी पत्नी का कोई भी अंतरिम भरण पोषण कोर्ट नहीं बनाएगी। यानी कि पत्नी को इमरजेंसी के अंदर पैसों की जरूरत नहीं है तो पत्नी का इंटरिम मेंटेनेंस बिल्कुल भी नहीं बनेगा। मतलब दोस्तों इस आदेश के अनुसार पत्नी का बिना वजह पति से भरण पोषण लेना यानी कि इंटरिम मेंटेनेंस लेने का अधिकार खत्म हो चुका है। तो अब कोर्ट बिना वजह इंटरिम मेंटेनेंस का ऑर्डर पति के ऊपर नहीं करेगी, पति के ऊपर कोई भी अंतरिम भरण पोषण का आदेश नहीं होगा। तो दोस्तों इस मैटर में फिर और किसी भी कानूनी मैटर में मेरे से अधिक जानकारी लेना चाहते हैं, मेरे से फ़ोन के ऊपर बात करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, अपॉइंटमेंट बुक करवाइए। तो इस महत्वपूर्ण आदेश की डिटेल इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, इसका लिंक दिया गया है। तो अभी आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए जो और लोगों तक भी ये जानकारी पहुँच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।